अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज मैं आपको इफ्तार के लिए बहुत ही ज़बरदस्त pizzapockets या फिर आप इसे कह सकते हैं pizza लुख़्मी बनाना सीखेंगे। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम आधा किलो मैदा लेंगे और इस मैदे को आप पहले अच्छी तरह से छान लीजिए और छानने के बाद आप इसमें डाल दीजिए एक टीस्पून नमक। नमक मैदे में अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए अपने हाथों से और मिक्स करने के बाद आप इसमें बीच में एक गढ़ा सा बना लीजिए और उसके बाद इसमें पानी डालिए। अगर सरमा के दिन है यानी विंटर सीज़न है तो आप थोड़ा सा नीम गर्म पानी डालिए और उसके बाद इसमें एक टेबलस्पून शक्कर डाल दीजिए और एक टेबलस्पून ड्राई ईस्ट डाल दीजिए। आप चाहें तो फ्रेश ईस्ट भी डाल सकते हैं, हमने यहाँ पर ड्राई ईस्ट डाला है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और मिक्स करने के बाद हम इसे ढक कर पंद्रह मिनट रख देंगे ताकि ईस्ट एक्टिव हो जाए। तो देखिए पंद्रह मिनट बाद आप इसे देखिए, यहाँ पर बबल्स आ गए हैं, मतलब ये ईस्ट जो है हमारा एक्टिव हो चुका है। अब हम इसे गूंद सकते हैं। तो हमने ये जो ईस्ट वाला पानी है आटे में अच्छी तरह से यानी मैदे में अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे गूंद लेना है। और गूंद कर हम इसे कुछ देर ढक कर रखेंगे, मीन्स पंद्रह से बीस मिनट ढक कर रखेंगे और फिर उसके बाद फिर से हम इसमें थोड़ा सा तेल डालकर गूंद लेंगे ताकि ये जो आटा है वो परफेक्ट हो जाए। तो हमें ये आटा परफेक्ट गूंदने गूंदने के लिए थोड़ा सा इसमें तेल डालना है। तो यहाँ मैंने बस दो टेबलस्पून ऑयल डाला है। ऑयल डालकर फिर से इसे गूंद लीजिए, ठीक है। अच्छी तरह से इसे गूंदिए और गूंद कर हम इसे ढक कर कम से कम आधा घंटा या फिर आप इसे दो से तीन घंटे भी रख सकते हैं। गर्मा के दिन होंगे तो जो ये खमीर है यानी ईस्ट है ये अपना काम जल्दी करेगा और फर्मेंटेशन जल्दी हो जाएगा। सरमा के दिनों में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब हम स्टफिंग बनाते हैं तो उसके लिए हमने pizza sauce लिया है। ये आ, ये यहाँ पर हम आधा कप pizza sauce ले रहे हैं। pizza sauce की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर दी है, आप उसे देख सकते हैं। फिर उसके बाद हम इसमें एक टेबलस्पून चिकन मसाला डालेंगे, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे और नमक हम टेस्ट के हिसाब से डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी pizza sauce में भी नमक होता है तो टेस्ट के हिसाब से डालिए। और एक टीस्पून ऑरिगेनो डालेंगे और हाफ टी स्पून मिक्स हर्ब्स डालेंगे।
और उसके बाद इसमें श्रेडेड चिकन मीन्स ये उबला हुआ चिकन है जो मैंने अपने हाथों से तोड़कर डाला है। ये चिकन को उबालते वक्त सिर्फ मैंने इसमें नमक और अदरक लहसुन डाला था। उसके बाद मोज़रेला चीज़ डाल दीजिए। एक कप के आसपास आप इसमें मोज़रेला चीज़ डाल दीजिए। चिकन की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक से डेढ़ कप चिकन श्रेडेड चिकन डाला है। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और ये हमारी स्टफिंग तैयार है। ये स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। आप अगर आपको ये थोड़ी सी इसे सख्त करना है तो आप इसे रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं। देखिए ये आटा यानी आटा अच्छी तरह से फूल गया है। अब फूलने के बाद आप इसे थोड़ा सा बराबर कीजिए अपने हाथों से। यानी जब ईस्ट वाला आटा डबल हो जाएगा तो समझिए कि हमारा आटा रेडी है। और इस आटे को थोड़ा सा गूंद लीजिए और गूंद कर इस तरह से इसके आ, कुछ हिस्से कर लीजिए। यानी एक आ, एक आटे से हमने दो हिस्से यानी जो जितना गूंदा हुआ आटा था उसमें से हमने दो हिस्से कर लिए और दो हिस्से करने के बाद इसे हम बेल लेंगे। आधा किलो मैदे में हमने दो बड़े पेड़े बना लिए हैं। आप चाहें तो तीन भी बना सकते हैं क्योंकि हम इसकी बड़ी सी रोटी बेलने वाले हैं, इसीलिए हमने दो पेड़े बना लिए हैं। अब इसकी एक बड़ी सी रोटी बेलिए। कोशिश कीजिए कि ये रोटी थोड़ी सी रेक्टेंगुलर हो यानी चौकोनी हो, थोड़ी सी लंबाई में चौकोन हो। इसी तरह से दो रोटियां बेल लीजिए। बहुत आसान है ये। आप इसे इफ्तार में इफ्तार में बना सकते हैं, मेहमानों के आने पर बना सकते हैं। ये बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए हमने इस तरह से रोटी बेल ली है और बेलने के बाद हम इस पर स्टफिंग रखेंगे। इस तरह से स्टफिंग रखिए। और अब हम इस पर रख रहे हैं रेड शिमला मिर्ची के टुकड़े। आप चाहें तो ग्रीन शिमला मिर्च भी रख सकते हैं क्योंकि ग्रीन शिमला मिर्च यानी हरी शिमला शिमला मिर्च बहुत जल्दी बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो आप हरी शिमला मिर्च रखें और साथ ही हम रख रहे हैं इस पर ऑलिव्स। ऑलिव्स रख सकते हैं आप इस पर, या फिर आप इस पर मशरूम्स भी रख सकते हैं साथ ही। और फिर साइड में आप लगाइए ये स्लरी यानी मैदे का घोल। मैदे में पानी मिक्स करके आप इसे लगा दीजिए।
जहाँ जहाँ हमको चिपकाना है वहाँ पर हमने इस तरह से स्लरी लगा लेनी है। pizza sauce की लिंक मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे ज़रूर देख लीजिए। बहुत ही अच्छा pizza sauce है, आप उसे बनाइए और बना कर रखिए। बहुत आसानी हो जाती है इस तरह के pizza pockets या pizza लुख़मी बनाने में, तो इसे ज़रूर बनाइए। अब उसके ऊपर दूसरी वाली रोटी रख दीजिए, क्योंकि ऑलरेडी हमने स्लरी लगाई हुई है तो बहुत आसानी से ये चिपक जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसे आसानी से चिपकाने के लिए एक डोई या फिर दाल घोटनी अगर आपके पास हो तो उसका जो पिछला हिस्सा है उससे आप इस तरह से प्रेस करें। इस तरह प्रेस करने से बहुत आसानी से ये चिपक जाता है। आपको एक एक करके हाथ से चिपकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत सीधा चिपक जाता है। देखिए कितना आसानी से चिपक रहा है। बस हमने इस तरह से प्रेस कर लेना है, किसी लकड़ी के चम्मच से या फिर दाल घोटनी वगैरह से इस तरह से आपने प्रेस कर लेना है। कितना सिंपल तरीका है ना, आसान है, बहुत आसान तरीका है। इस तरह से आपने बस प्रेस करना है, चिपक जाता है, क्योंकि ऑलरेडी नीचे स्लरी लगी हुई है, यानी मैदे का घोल लगा हुआ है, बहुत आसानी से चिपक जाएगा। अब इसे कट कर लीजिए। जहाँ जहाँ आपने चिपकाया था उस वहाँ पर आपने कट कर लेना है और साइड का जो एक्सेस आटा है वो भी निकाल लीजिए। देखिए ये जो एक्सेस आटा है वो भी निकाल लिया हमने और अब हमारे पास ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे फ्राई करेंगे, ठीक है। इसे आप फ्राई कर लीजिए। तेल हमने गरम किया, गरम तेल करके हम मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। है ना एक ज़बरदस्त स्नैक्स, बहुत आसान, बहुत सिंपल। आप इसे टिफ़िन में ले जा सकते हैं, अगर बाहर आप पिकनिक पर जा रहे हैं तो ये भी बहुत आसान चीज़ है, बहुत अच्छी है, पेट भी भर जाता है। तो देखिए कितनी अच्छी अच्छी लग रही है ना इसका कलर और टेस्ट में भी बहुत ही ज़बरदस्त है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मैं आपको इसे खोल कर बताती हूँ। देखिए कितनी अच्छी लगती है। इफ़्तार में बनाइए, मेहमानों के आने पर बनाइए, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। तो देखिए ये अंदर से कैसी लगती है, बिल्कुल स्पंजी सा ऊपर से ब्रेड है और अंदर की शानदार स्टफिंग। कहिए कैसी लगी रेसिपी। इंशाअल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching.